नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल गरुड धर्मार्त पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं, तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, पानी में एक ऐसी दिव्यशक्ती होती है, जिससे आपकी प्यास बुच्चती है, और यदि आपने पानी के बारे में संपूर्ण जानकारी हासिल कर ली और सही तरीके की जानकारी हासिल कर ली, तो इसके प्रयोग से आप अपना रुका हुआ काम बनवा सकते हैं। यदि आपका शत्रु आपके पीछे पड़ा हुआ है, आपका रुका काम बनता नहीं है, घर में पैसे आने का मार्ग बंद हो गया है, गरीबी दरिद्रता आपका पीछा नहीं छोड़ रही है, और आपने यदि पानी का सही रूप से प्रयोग करना सीख लिया, जान लिया जो आपको इस वीडियो में जानने को मिलने जा रहा है, तो आपके सारे काम बन जाएंगे, गरीबी दरिद्रता आपसे दूर चली जाएगी, आपके घर में पैसे आने के मार्ग खुल जाएंगे, आपको लक्ष्मी माता का आशीरवाद मिलेगा, भगवान भूलेनात के आ पानी लेकर आते हैं, ताकि उनके घर की नेगिटिव जो भी शक्तियां हैं, वह दूर चली जाए उसके छिड़काव से, परन्तु आपके घर जो एक साधा पानी आता है, उसका प्रयोग करना, यदि आपने ठीक तरीके से सीख लिया, जिसके बारे में इस वीडियो में पानी से कर सकते हैं, दोस्तों, वीडियो में आपको पानी के बारे में तांत्रिक मंत्र, शक्तिशाली मंत्र, आयूर वेदी को पाए, सारी जानकारी हम बताने जा रहे हैं, एक बात ध्यान रखिएगा, पानी के द्वारा, जो भी मंत्र का उच्चारण आप करेंगे, उसक आपको नहीं पता चल पाएगा, कैसे आप लोग पानी का प्रयोग करके अपना रुका हुआ काम बनवा सकते हैं, आज जो भी बताने जा रहे हैं, उसके पहले ही हम आपको जानकारी एक और दे, कि इस वीडियो को देखने के बाद आपका रुपया का खर्चा नहीं होगा, परंतु आप लाखों रुपय का लाब पा सकते हैं, इस वीडियो को देखने के बाद हो सकता है, इस वीडियो के द्वारा हम आपके जीवन का पांच-छे मिनिट जरूर से लेगी, किन्तु विश्वास करिए, इसी वीडियो को देखने के बाद आपको माता लक्षमी का सुख सम्रिद्धी आपके घर जरूर आएगी, दोस्तों पानी एक ऐसी चीज है जिसके लिए इनसान कुछ भी कर सकता है, दोस्तों यदि एक व्यक्ति को एक दिन भी पानी ना दिया जाए और उसके बदले में उससे कुछ भी मांगा जाए, वो सब कुछ निछावर कर दे एक गिलास पानी के लिए आपको बता दे, एक मनुष्य के विकल्प में पत्ता खा कर जी सकता है, फल खा कर जी सकता है, परंतु पानी के विकल्प में या पानी के दूसरे विकल्प के रूप में, वह कुछ भी नहीं चुन सकता है, उसे पानी चाहिए ही वरना वो जी नही पानी लोगों की भावनाओं को समझता है आपने यदि पानी की सारी तरीके की बातें सब्सक्राइब और गंभीर्था से समझ लिया तो यकीन मानिये आपको पानी के रूप में जो दूसरे होते हैं उसको आप अपने जीवन में दिन में चार के काम में ले आएंगे दोस्तों, पुराने समय में एक कावत होती थी कि उसके घर का पानी नहीं पिएंगे क्योंकि आपको बता दे, जो बुरे लोग होते हैं, उनके घर का यदि आप पानी पीते हैं, तो आपके उपर नेगिटिव शक्तियां वाश करने लगती हैं इस पुराने समय के लोग बार बार कहते थे, कि हम उनके घर का पानी नहीं पिएंगे, वरना हमारे साथ भी बुरा होना चालू हो जाएगा आज भी बहुत से लोग हैं, जो बुरे लोग जो होते हैं, जिनकी सोच गलत होती है, उनके घर का पानी नहीं पीते हैं दोस्ता आपको बता दे, यदि आपका कोई शत्रु है जो आपके पीछे पड़ा हुआ है, उसकी सोच को आप केवल पानी से, यदि आपने पानी के तंत्र मंत्र की क्रिया को ठीक तरीके से समझ लिया, आप अपने विनाश कर सकते हैं आप एक बात जान लीजिए, शत्रु कोई किसी का ऐसे ही नहीं बन जाता है, बनने के पीछे कई कारण होते हैं, कोई व्यक्ति आपके बारात से जलने लग जाता है, कोई व्यक्ति आपके सुख को लूटना चाहता है, कोई व्यक्ति आपके धन को हडपना चाहता है, तभी व परन्तु आपके शत्रु आपका कुछ भी नहीं बिगाड क्योंकि एक साधारन पानी का प्रयोग करके आप अपने शत्रु को उसके घुठने के दम पर ले आएंगे और उसी की जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने जा रहे हैं। दोस्तों स्वादिष्ठान चक्र पर ध्यान करते हुए यदि आप पानी को पढ़ते हैं और पानी के सामने प्रक्रिया करते हैं यकीन मानिये आपका शत्रु घुटने पर आ जाएगा। स्वादिष्ठान चक्र बहुत आसान होता है, परंतु इसके विकल्प आपको कोई रास्ता और नहीं मिलेगा। ये आसान सिक्रिया है। स्वादिष्ठान चक्र कमल करके आप अपने शत्रु के जीवन को बर्बाद कर सकते हैं। इसलिए बहुत ध्यान पूर्वक सुनिएग जो भी जानकारी हम आपको देने बताने जा रहे हैं। दोस्तों, आपका शत्रु सदैव यही चाहेगा कि आप बर्बाद हो जाएं। आपके जीवन सुक्स, मृध्धि और भाग्य के साथ चला जाएं। और वो किसी ना किसी तरीके से आपको नुकसान पहुँचाने के ब जो सच्चे लोग होते हैं, जो लोग किसी का बुरा नहीं चाहते हैं। परन्तु बदले में, यदि कोई व्यक्ति उस सच्चे मनुष्य का नुकसान करना चाहता है, तो स्वाधिष्ठान चक्र उस व्यक्ति का नुकसान कर देता है, जिसकी सोच गलत है, जिसकी सोच नेग शिव भगवान का आशीरवाद मिले तो कॉमेंट बॉक्स में एक बार जरूर लिखिएगा। हर हर दोस्तों वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि आप इस तरीके के हर तंत्र मंत्र की विद्या के बारे में जानना चाहते हैं तो कॉमेंट बॉक्स में एक बार जरूर देखिए। अब आप कम समय ना करते हुए आपको सरल भाशा में बता दें। स्वाधिष्ठान चक्र का यदि आपको उपाय करना है और आप चाहते हैं कि आपका शत्रू बरबाद हो जाए तो आपको एक तामबे का गिलास लेना होगा। ध्यान रखिएगा स्टील और कांच का गिलास मत लीजिएगा। ये चेतावनी है वरना स्वाधिष्ठान चक्र का जो प्रकोप होगा वो आप पर भी आ सकता है। यदि आपके पास का गिलास नहीं है और आप मिट्टी के गिलास का कर सकते हैं तो ये बहुत अच्छा विकल्प है। आपको कुछ भी नहीं है आपको इस गिलास को लेना है इसमें पानी पूरी तरह से भर लेना है इसमें अपनी परचाई को देखना है। ध्यान रखिएगा जब स्वाधिष्ठान चक्र का आप लोग ध्यान लगा रहे हो। आपके पैर में चपल ना हो। आप नंगे पाव जमीन पर खड़े हो। मतलब धरती से आपका पाव चूना चाहिए। धरती से आपका पाव कनेक्ट होना चाहिए। स्वाधिष्ठान चक्र आधे घंटे तक स्मरन करना होगा बोलना। ये प्रक्रिया केवल आपको साथ दिन करनी है सुबह सुबह बजे से पहले शाम को साथ बजे के बाद ये क्रिया, यदि आपने कर ली, आधे घंटे तक आपको करना है, ये साथ दिन तक आप यकीन मानिए, जो आपका शत्रू होगा, वो आपके नाम से भी डरने लग जाएगा यदि वो आपके बारे में गलत करने के लिए प्रयास करेगा, उसकी बर्बादी चालू हो जाएगी, आपको बता दे, आपका आपके बारे में सोच सोच के घबराना चालू हो जाएगा, वो आप जब भी देखिएगा, अपना रास्ता बदल लेगा स्वादिष्ठा चक्र हिंदू पुरानों के हिसाब से, शत्रूं के लिए सबसे खतरनाक चक्र माना गया है, स्वादिष्ठान का उपाय बहुत सावधानी पूर्वक आप लोग करिएगा दोस्तों, ध्यान रखिएगा, तांबे के लोटे और मिट्टी का जो भी गिलास होता है, उसी में आप लोग इसका ध्यान लगाईएगा स्वादिष्ठान चक्र का उपाय करके, आप अपने शत्रू को पूरी तरह से बर्बाद कर सकते हैं सबसे पहले आप लोग एक बात जान लीजिए, कि बहुत से लोग होते हैं, जो ये सोचते हैं कि स्वादिष्ठान चक्र का प्रयोग करके, हमने नेक आदमी का जीवन बर्बाद कर सकते हैं तो आपको बता दे, स्वादिष्ठान चक्र कभी भी ऐसा नहीं करता कि किसी भी नेक को बरबाद करें, स्वादिष्ठान चक्र केवल बना हुआ है, शत्रु की बरबादी के लिए नेगेटिव ताकतों को रोकने के लिए, इसलिए यदि आप लोग स्वादिष्ठान चक्र क इसलिए प्रयोग करना रहे होंगे क्या आप एक भले इंसान का जीवन बर्बाद कर दें तो ध्यान रखिएगा वो कभी भी ऐसा नहीं परन्तु यदि कोई भी इंसान आपके पीछे पड़ा होगा आपको बर्बाद करना चाहता होगा तो स्वदिष्ठान चक्र उसकी बर्बाद ही कर देगा दोस्तों अब आपको जो हम बताने जा रहे हैं वो बहुत ध्यान पूरवक सुनिएगा क्योंकि यदि आप लोग से परेशान चल रहे हैं आपके घर में पैसे स्रोत बंद हो गया है आप लोग बहुत ज्यादा तंगा चुके हैं कैसे अब अपने जीवन को आगे बढ़ाया जाए तो इसके लिए आपको एक मंतर का जाप करना होगा जिसके बारे में अब आपको हम बताने जा रहे हैं दोस्तों आपको बता दे यदि आप लोग अपने जीवन में बहुत ज्यादा परेशान हो चुके हैं गरीबी से दलिद्रता से आपका व्यापार नहीं चल रहा है पैसे आने का रास्ता बंद हो गया है तो इसके लिए जो मंतर का जाप करना होगा वो होता है मंतर का जाप करके आप अपने जीवन में चुम्बक की तरह को हुए देखेंगे आप अपने जीवन से दलिद्रता गरीबी को जाते हुए देखेंगे भगवान भोलेनात और माता लक्ष्मी का आशीरवाद आते हुए देखेंगे आपका जीवन सुख और समरिध्धि से भर जाएगा जैसा हमने पहले वाले मंत्रों में बता ही दिया था कि जो भी पहली क्रिया थी उस क्रिया के अंतरगत आपको पहले साथ बजे से पहले उन मंत्रों का जाप करना था परंतु इस मंत्र में सब कुछ उल्टा है इसमें साथ बजे के पहले ना साथ बजे के बाद का जाप करना है श्रीमत जो होता है इसका जाप करने के लिए आपको एक क्रिया अलग तरीके की अपनानी होगी मतलब जितनी बार आप पानी पिएंगे उतनी बार आपको शरीन बीज का जाब करना होगा वो भी दो आपको करना होगा आपके मन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि बार हम कैसे इसका जाब कर सकते हैं इसलिए हम आपको हम इसका विकल्प बताने जा रहे हैं और शरीन बीच का काम कैसे होता है वो बताने जा रहे हैं। इसलिए वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा और बिलकुल भी स्किप या मिस ना कीजिएगा। आपको बता दें मंत्र जो होता है वह ऐसा मंत्र होता है जो सीधे सीधे बाबा भोलेनात के लिए आप लोग जबते हैं और बाबा का आशिरवाद मिलता है। माता लक्षमी का भी इसमें आशिरवाद आपको मिलता है। इसलिए धन आने के रास्ते खुल जाते हैं श्रीमिस म अंत्र यदि आप पानी पीते वक्त हर बार नहीं बोल सकते तो आपको इसके लिए एक अलग विकल्प जिसके लिए आपको लाल गुलाब ये होगा, इस लाल गुलाब को आप किसी भी किसी भी एक गिलास के बोतल में डाल दीजिए, उर अपने हाथ में पकड़के, बिना श्रीम अल्ला पानी तयार किया है, इसको पलट लीजिए, इसको पलट लीजिए और पूरे दिन इस पानी का प्रयोग कीजिए, इसी को आप लोग पीते रहिए। दोस्तों आपको बता दें, जब आपने पानी के साथ श्रीमी इसका जाप किया था, उस पानी के अंदर अभिमंतरित मंतर हो गया था, मतलब वह पानी जो है अभिमंतरित हो गया था, अब इस अभिमंतरित को जब आपने जब बोतल में पलटा, तो ये अभिमंतरित पानी उस पानी का धारण करते हैं, आपके शरीर में ये जाता है, ये आपका पानी जो शरीर में जा रहा है, ये आपके शरीर को अभिमंतरित कर देता है, और इस से आपको एक अलग सी उर्जा देखने को मिलेगी। दोस्त, तो ये जो जानकारी हमने आपको दी है, ये आपको कोई भी नहीं बताएगा। आर्थिक समस्याओं से कर्द से परेशान है तो हर बुधवार को गणेश स्तोत्र का पाठ करना चाहिए ऐसा करने से भगवान गणेश का आशीरवाद मिलता है और जीवन में उन्नति के प्रशस्त होते हैं इसके करने से जीवन में धीरे-धीरे सुख सम्रिध्य आती है और विग्न भी दूर होते हैं ध्यान रखे कि रणहर्ता गणेश स्तोत्र का पाठ करने के बाद भगवान गणेश की जरूर करें दोस्तों हमारे चैनल गरुड धर्मार्त हिंदू पुराणों के हिसाब से करता है और हमारे चैनल का एक मकसद है जनहित और जनकल्यान इसलिए आपसे एक निवेदन था हिंदू भाईयों तक इस चैनल को पहुँचाईए ताकि वो भी जीवन में आगे जा सके उनका भी सुक हो सके और उनके सुक से आपको भी पुण्य मिले और हमको भी पुण्य मिले और हम दोनों पुण्य के भागिदार हो जाएं आशा है कि आज की इस प्रस्तुती में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझा गई होगी वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दे धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए